हेलो गाइस, मैं प्रियल आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने इस चैनल पे priyal maam reasoning के अंदर। तो आज मैं आपके सामने एक बहुत ही बड़ा डिस्कशन करने आई हूँ जो आज के टाइम पे अगर आप कोई भी एस्पिरेंट है, मतलब किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आज के टाइम पे आप फील कर रहे होंगे ये सब चीज़ें। तो सबसे पहले दिमाग में ये आता है आपके सामने कि क्या मैं, मैं इस सब्जेक्ट में वीक हूँ, क्या मैं वीक हूँ? सबसे पहले आता है कि मैं, मुझसे reasoning नहीं हो रही, शायद मैं इसमें वीक हूँ, मुझसे मैथ्स नहीं हो रही, मैं वीक हूँ। बहुत मेजर इशू ये आता है मेनली बच्चों का कि मैं को इंग्लिश समझ में नहीं आती, मैं वीक हूँ इस चीज़ में। तो वीक का मतलब एक्चुअली में होता क्या है? वीक शब्द क्यों आया? क्या कोई, हर कोई, क्या कोई ऐसा होता है जो पैदा होते हैं आपको सीखा तो नहीं, हर कोई सीखता है, पर कुछ लोग वीक और कुछ लोग इंटेलिजेंट कैसे बन जाते हैं, आज हम वो देखने वाले हैं। कैसे आपने देखा होगा कुछ लोग ऐसे हैं जो थोड़ा रेगुलरली प्रैक्टिस करके कुछ चीजें करके वो अपनी उन चीजों को इम्प्रूव कर सकते। देखा होगा कुछ लोग पहले ऐसे बहुत सारे आईएएस ऑफिसर जो आज के टाइम पे वो देखा रिक्शे वाले का बेटा आईएएस बन गया, कैसे बना? रिक्शे वाले का बेटा आईएएस कैसे बन गया? ठीक है, देखा होगा आप लोगों ने ऐसे बहुत बहुत जैसे अब्राहम लिंकन न्यूज़पेपर बेचा करते थे, प्रेसिडेंट कैसे बन गए, अंबानी कैसे आज अंबानी बन गया। मतलब बहुत सारे एग्जाम्पल हम देखे होंगे डे टू डे लाइफ के अंदर कि अमिताभ बच्चन को देख लीजिए, पहले कितना स्ट्रगलिंग थे और आज एक फेमस एक्टर के रूप में हम लोग देखते हैं उनको। तो बहुत सारी चीजें हम देखोगे, बस कैसे एक बहुत मतलब नहीं जो चीज नहीं थी, अमिताभ बच्चन के पास भी इतने रिसोर्सेज नहीं थे, इतना कुछ था नहीं, फिर भी आज ये बन चुके हैं। अंबानी के पास भी रिसोर्सेज नहीं थे, पर आज रिलायंस कंपनी उनके पास है। तो ऐसे कैसे, मतलब जो चीज नहीं है हमारे पास, हमारे जैसे आप बोल रहे हो हमारे पास दिमाग नहीं है, we we don't have brains, अगर दिमाग नहीं है तो हम कमजोर है, तो हम कैसे अचीव करें? लोग करते हैं, कैसे करते हैं उन चीजों को? कुछ चीजें एबिलिटी जो होती है वो बिल्डअप की जा सकती है, आज वो सिखाने वाली हूँ मैं आपको। और दूसरी बात कि क्या मैं कर पाऊंगा, बहुत बच्चों के दिमाग में आता है, बहुत सारे मैसेज भी आते हैं कि मैम मैं इस सब्जेक्ट में वीक हूँ, क्या मैं बैंकिंग की तैयारी कर सकता हूँ? मैम मैं इस सब्जेक्ट में वीक हूँ, क्या मैं Railway की SSC की तैयारी कर सकता हूँ, कर सकती हूँ? बहुत से सवाल आपको देखने को मिलते होंगे। तो आज मैं आपको इस वीडियो के थ्रू यही बताने वाली हूँ कि कैसे कोई भी इंसान वीक कैसे समझ लेता है, कोई इंसान इंटेलिजेंट है वो कैसे पता चलता है हम लोगों को। सबसे पहली बात यह है कि सबके पास दिमाग होता है, सबके पास दिमाग है, ऐसा कोई नहीं भगवान ने किसी को दिमाग ना दिया हो, दिमाग सबके पास होता है, हर किसी के पास दिमाग है, बस उसको यूज कैसे किया जाता है वो एबिलिटी आपको सीखनी है, यूज वाली एबिलिटी। कुछ लोग क्या करते हैं, इस दिमाग को फेसबुक में यूज करते हैं, वेब सीरीज में यूज करते हैं, और कुछ लोग इसको पढ़ाई में, स्टडीज में यूज करते हैं, कुछ लोग इसको स्पोर्ट्स में यूज करते हैं। मतलब अपना अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग है, अपने अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग उसको उस उस चीज में यूज करते हैं। अब देखिए ऐसे बहुत सारे होंगे, आ, कुछ कुछ एक्टर्स, एक्टर एक्ट्रेस ऐसे हैं जो इतने बड़े बड़े आज फिल्म स्टार्स हैं, इतने बड़े बड़े फिल्म स्टार हैं, लेकिन शायद वो ग्रेजुएट भी नहीं है। क्यों? इंटरेस्ट। उनको फिल्म इंडस्ट्री में इंटरेस्ट है, पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं था। ऐसे कितने स्पोर्ट्स पर्सन हैं जो इतने इंटेलिजेंट है, मतलब इतने अच्छे स्पोर्ट्स प्लेयर हैं, पर वो पढ़ाई में बहुत वीक है। क्यों? क्योंकि उन्होंने इंटरेस्ट नहीं लिया कभी उस चीज में। क्या वो कमजोर है? नहीं, कमजोर कहते तो भाई स्पोर्ट्स में भी कमजोर होते हैं ना, वो कमजोर नहीं है, बस इंटरेस्ट नहीं लिया। आप में से भी ऐसे होंगे जो reasoning बहुत अच्छे से करते हैं पर मैथ्स कमजोर है, हाथ तंग है हमारा। क्यों? क्योंकि आपको वो चीज करना पसंद नहीं है। आप खाने का सोच लीजिए, मुझे ये खाना पसंद है, अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको चाउमीन बर्गर खानी है, रेगुलर गपागप खा लोगे। अगर मैं बोलूँ दाल रोटी खाओ, नहीं खाई जाएगी, है ना? क्यों? कि खाना पसंद नहीं, खाना तो पसंद है पर खाने में वैरायटी चाहिए हम लोग को। दाल रोटी से काम नहीं चलने वाला, खा भी लोगे तो बस कोई बात नहीं, काम निकाल दिया, लेकिन खाना क्या पसंद है? पिज्जा बर्गर ये वो वो पसंद है। केवल इंटरेस्ट पे डिपेंड करता है। आपने देखा होगा हमारी बॉडी में क्या होता है, कुछ हार्मोन्स होते हैं, देख सुना भी होगा आप लोगों ने, जैसे बहुत सारे हार्मोन्स होते हैं रिलीज होते हैं जिसकी वजह से हम एक्साइट होते हैं या फिर इंटरेस्ट डेवलप करते हैं। जैसे कि आप देखा होगा एक लव हार्मोन होता है, ऑक्सीटोसिन नाम के होता है, एक लव हार्मोन होता है, तो किसी में वो बहुत ज़्यादा डेवलप होता है, आपने देखा होगा, और कुछ में बहुत कम होता है। तो ऐसे बहुत सारे कुछ लर्निंग हार्मोन्स भी होते हैं हमारे वहाँ। लर्निंग इन मीन्स कि पढ़ाई वाले हार्मोन्स नहीं, मतलब कुछ चीज़ सीखने वाले हार्मोन्स, क्या हाँ भाई हमें कुछ चीज़ सीखनी है, इस टाइप के हार्मोन्स भी हमारी बॉडी में होते हैं। कुछ इंटरेस्ट, मतलब ऐसे हार्मोन्स भी होते हैं जो हमें इंटरेस्ट डेवलप करते हैं। जैसे कि जब आप टीवी देखते हो तो क्या आप कहीं बोर होते हो? नहीं। या टीवी में क्या होता है, वो हार्मोन्स बहुत ज्यादा सीक्रेट होते हैं, मतलब इतने हाई लेवल पे होते हैं कि आपको बोर कभी फील होता ही नहीं हो। लेकिन जब पढ़ाई करने बैठते हो तो वो हार्मोन्स की बहुत ही कम डेवलप होते हैं, तो आपको इसमें इंटरेस्ट नहीं आता। ये केवल खेल हार्मोन्स का है और वो हार्मोन्स का खेल है कि आप कितनी पढ़ाई कर सकते हो, कितना नहीं कर सकते। अब मेन काम क्या है, इनको इनको प्रॉपरली डेवलप करना। इन हार्मोन्स को अगर प्रॉपरली आप प्रॉपर वे में डेवलप कर पाते हो तो आपकी पढ़ाई और सब कुछ रॉन्ग ढंग से होता है। आप देखते हो कि आपको, अगर मैं आपको बोलूं भाई आठ घंटे वेब सीरीज देखने हैं, टीवी देखना है, आराम से देख लोगे। अगर वही मैं बोलूं आठ घंटे पढ़ाई कर लो, नहीं हो पाएगी भाई। क्यों? दिमाग तो इसमें भी यूज हो रहा है और दिमाग इसमें भी यूज हो रहा है, तो यहाँ पे कैसे दिमाग यूज कर पा रहे हो, यहाँ पे क्यों नहीं कर पा रहे? फर्क ये वाला है कि आपको जिस काम को पसंद करने में अच्छा लगता है उसमें हार्मोन सीक्रेट ज्यादा होते हैं, आपको मजा बहुत आता है, लेकिन पढ़ाई में मजा आता नहीं क्योंकि हार्मोन्स कम सीक्रेट होते हैं। तो यही हमें सीखना है।
अब आपके लिए आज से मैं आपको एक कुछ आ, कुछ आपको स्टेप्स बोल लीजिए या फिर कुछ रूटीन वर्क दूंगी जो आपको करना है। अगर आप वो प्रॉपरली मैनेज कर पाते हैं तो आप उन हार्मोन्स के सिक्रेशन को बैलेंस कर पाएंगे। जैसे ही आपने बैलेंस करना सीख लिया, आपके लिए सब कुछ बहुत आसान हो जाएगा, बिल्कुल नॉर्मल वे में हो जाएगा, पढ़ाई में मजा आने लग जाएगा, सब कुछ मजा आने लग जाएगा। आपको करना क्या है आप ये देखिए। देखो दिमाग ये मत बोलना कि दिमाग यहाँ यूज हो रहा है वहां नहीं यूज, दिमाग सब जगह यूज होता है। अब देखो आपको करना क्या है, मान लो मान लो आपको हार्मोन्स इतने चाहिए, ये एक लेवल होता है कि भाई हमारे बॉडी में इतना ही हार्मोन सीक्रेट होना चाहिए। कभी कभी होता है कि आपका हार्मोन यहां तक आता है, यहां तक, कभी कभी होता है यहां तक आता है। दो टाइप के हार्मोन्स होते हैं। आपको इतना चाहिए, जो हार्मोन है आपका वो इतना होना चाहिए, पर कभी कभी आपका इतना डेवलप हो जाता है जिसमें टीवी देख, टीवी देखते हो, वेब सीरीज देखते हो, इतना डेवलप होता है। उसके बाद अगर आप बोल रहे कि छह घंटे मूवी देखने के बाद या तो आप पढ़ाई कर ले, क्या कर पाओगे? नहीं, क्योंकि भाई इसमें इतना हार्मोन आ चुका है, सीक्रेट हो चुका है कि पढ़ाई करने में तो कुछ हो लगेगा ही नहीं, तो मजा कैसे आएगा। तो वही हमें करना है। जिस काम में, जैसे आपको टीवी देखना पसंद है, आप टीवी दो घंटे देखते हो, दो घंटे देखते हो टीवी देखने में, उसको कम टाइम कीजिए, उस टीवी देखने को टाइम को कम कीजिए। आप क्या करते हो, मैंने क्या बोला आपको, दो घंटे पढ़ाई की, मान ले मान लीजिए दो घंटे आपने पढ़ाई की, टू आवर्स स्टडीज करी, दो घंटे पढ़ाई करने के बाद क्या करते हो आप, थर्टी मिनट्स का ब्रेक लेते हो, थर्टी मिनट्स का क्या लेते हो, ब्रेक लेते हो। पर उस ब्रेक में भी क्या करते हो, फोन ही चलाते हो। अब देखो मान लीजिए यहाँ पढ़ाई करने में जो हार्मोन रिलीज हुआ वो 28% रिलीज हुआ मान लेते हैं। यहाँ पे जो ब्रेक में फोन चलाया उसमें हार्मोन कितना निकला, 40% निकला। अब आप बताइए इतना हार्मोन निकल चुका है, अब आप क्या वापस से दो घंटे की पढ़ाई कर पाओगे? सोच के देखिए, क्या आप दो घंटे की पढ़ाई कर पाओगे वापस से जहां पे केवल 28% ही हार्मोन रिलीज होता है? नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपने वो काम कर लिया जिसमें हार्मोन बहुत निकलता है। तो आपको यही चीज स्किप करनी है। जब आपसे बोला जाता है कि आप ब्रेक लीजिए, तो ब्रेक हमें ऐसा ब्रेक लेना पड़ता है जिसमें आपका हार्मोन सिक्रेशन इससे कम हो, मतलब इतना एंटरटेनिंग ना हो। तो क्या करो, सो जाओ, बेटर ऑप्शन है। या फिर क्या करो, आप लोग घूम लो इधर उधर, मतलब जहां पे ऐसा लगे भाई इतना इंटरेस्टिंग काम ना हो, रिफ्रेश भी हो जाओ और इतना इंटरेस्टिंग ना हो कि भाई आप लोग उसी में घुल के रह जाओ, वापस पढ़ाई की ओर आओ ही ना। ये सबसे बड़ी गलती है। आप ब्रेक तो लेते थर्टी मिनट्स का, फॉर ब्रेक वो कैसे करके एक घंटे में कन्वर्ट हो जाता है आपको पता चलता नहीं। क्यों? क्योंकि हार्मोन आपका फोर्टी परसेंट पे है। भाई हम हार्मोन को कम क्यों करें? जो चीज खाना पसंद है भाई, जब हमें पर, बर्गर पिज्जा मिल रहा है तो रोटी सब्जी पे दिमाग क्यों लगाएं? वही काम इसका है। जब हमें 40% हार्मोन मिल रहा है तो 20% में क्यों जाएंगे? ये बहुत बड़ी समस्या है जो आप आज के टाइम में हर एक यूथ बच्चा फेस करता है। ये समस्या मेरे साथ भी है। मुझे सुबह सो के उठना पसंद नहीं है, भाई सोना कितना किसको पसंद नहीं है, पर फिर भी एक पुश लगाना पड़ता है भाई मुझे कि यार सुबह उठना पड़ेगा। तो वही काम है, आपको हल्का सा पुश लगेगा, पर अगर आप एक बार ये चीज डेवलप कर लोगे तो आपको काम चल जाएगा, निकल जाएगा। संडे के बाद मंडे को, संडे के बाद मंडे को काम पे जाना पसंद क्यों नहीं होता? क्यों? क्योंकि संडे को हमारा हार्मोन सिक्रेशन 70% होता है, हम आराम के मूड में होते हैं। और उसके बाद ऐसा काम क्यों करें जिसमें हार्मोन केवल 40% रिलीज होगा? क्यों ऐसा काम करें? किसी को करने का मन नहीं होता। जो काम में इंटरेस्ट होता है, चाहे आपको पता है इस पढ़ाई से आपका फ्यूचर फ्यूचर सिक्योर हो जाएगा, लेकिन फिर भी आप वो काम नहीं करते। क्यों? क्योंकि मजा नहीं आता। मजा क्यों नहीं आता? क्योंकि हार्मोन रिलीज ही नहीं होता इतना, इतना हार्मोन हमें रिलीज ही नहीं होता। तो आपको क्या करना है, हमें क्या करना है, हमें जब पढ़ाई हम करते हैं तो हमें ऐसा कोई काम बीच में नहीं करना है जिसकी वजह से आप डिस्टर्ब हो जाओ। बात इतनी सी है केवल। आप फेसबुक चलाते हो, कम चलाइए, या तो मैं बोलूंगी पढ़ाई के टाइम में फेसबुक चलाओ मत, घूम लो, कुछ खा लो, ठीक है, लेकिन वो काम मत करो जिसमें आपको बहुत इंटरेस्ट आता है। उसे केवल एक अलग से दिन रखो, उस दिन जरा कम पढ़ाई भी होगी तो काम चल जाएगा। ऐसा काम करोगे तो आपके लिए बेनिफिट होगी। बच्चे को दिक्कत यही है, वो तीन घंटे पढ़ तो लेते हैं, तीन घंटे के बाद जब ब्रेक लेते हैं उस ब्रेक से बाहर ही नहीं आ पाते, उस ब्रेक से बाहर ही नहीं आ पाते कि वापस तीन घंटे की पढ़ाई कर पाए। अगर आप इस चीज को मैनेज कर पाते हैं तो कोई बच्चा कमजोर नहीं होता है। केवल बच्चों, अगर हम बोलते हैं इंटेलिजेंट है, इंटेलिजेंट केवल इसलिए है क्योंकि वो अपनी चीजों को बैलेंस कर पा रहा है, वो इस ब्रेक को ब्रेक की तरह यूज कर पा रहा है, वो वापस से पढ़ाई करने के बाद वापस पढ़ाई करने आ पा रहा है। अगर आप ऐसे आ पा रहे हैं इसका मतलब आप कमजोर नहीं है, आप प्रॉपरली मैनेज कर पा रहे हैं। इसी चीज को बैलेंस करना है केवल आपको, आपको वो काम करना है जिसकी वजह से आपके रूटीन एकदम बैलेंस पे आ जाए, वरना कोई मतलब वाली बात नहीं है। तो इसी वीडियो मैंने आपको सिर्फ यही समझाने के लिए बनाई है कि आप लोग अपनी रूटीन को बैलेंस कर पाए, मतलब पढ़ाई को कैसे हम कंटिन्यू कर पाए, वो मेन फोकस है पढ़ाई कंटिन्यू करना, यही मेन फोकस है। अब कंटिन्यू करने के लिए हमें कितने कितने कैसे कैसे एफर्ट्स लग रहे हैं वो हमें मेंटेन करना है केवल। समझ में आ गया? तो I hope आपने कुछ सीखा होगा इस चीज़ में कि कैसे हम अपनी रूटीन वर्क को कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके लिए यूजफुल है तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट है, साइंटिफिकली मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कैसे हम लोग अपने, ये मिथ नहीं है कि यार ऐसे करने से ऐसा होता नहीं, ये आजमाई हुई चीज़ें और साइंटिफिक चीज़ें कि सच में ऐसा कुछ होता है तब जाके हम लोग ये आउटपुट निकल पाते हैं। ठीक है, तो अगर आपको लगता हो कि आपके लिए यूजफुल है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक का बटन दबा दीजिए। Take care, bye bye.